Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और मैं आज आपके लिए एक कोडिंग प्रॉब्लम लेके आया हूँ। ये कोडिंग प्रॉब्लम है valid anagram. Anagram वो स्ट्रिंग्स होती हैं जो कि जिनकी लेंथ सेम होती है बट उनके करेक्टर की पोजीशन डिफरेंट होती है। सो uh, प्रॉब्लम ये है कि आपको दो स्ट्रिंग्स दे, दी गई हैं और आपको बताना है कि क्या ये दोनों स्ट्रिंग anagram है कि नहीं। जैसे एग्जाम्पल में मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि स्ट्रिंग एस, एग्जाम्पल फर्स्ट में अगर मैं बात करूं, string S is anagram and T is nanagram. So characters are same, length is same, but their position is different. For example, example two में rat एंड car. सो इसमें कैरेक्टर सेम नहीं है सारे, तो इसलिए ये uh, दोनों स्ट्रिंग्स anagram नहीं है। और ये हमारे कॉन्स्टेंट्स हैं। कॉन्स्टेंट्स बोलते हैं कि स्ट्रिंग की लेंथ एक हो सकती है मिनिमम और maximum five into ten to the power four. और S N T consist of lower case English letters only. So इसका मतलब ये है कि आपकी दोनों स्ट्रिंग्स में सिर्फ इंग्लिश के लोअर केस लेटर दिए गए हैं। तो चलिए आज की प्रॉब्लम को सोल्व करते हैं। अगर आप इसको सही में सीखना चाह रहे हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, बहुत बार बहुत सारे इंटरव्यूज में पूछी जा चुकी है। इस वीडियो को एंड तक देखिए, बहुत ही इंट्यूटिव सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूँ। So let's get started. So basically जैसे कि मैंने बताया कि दोनों स्ट्रिंग्स में कैरेक्टर सेम होंगे, लेंथ भी सेम होगी, बट कैरेक्टर की पोजीशन डिफरेंट होगी। तो हम किसी तरीके से अगर हम ऐसा कर सकते हैं कि स्ट्रिंग में दो, दोनों स्ट्रिंग पे ट्रेवर्स करें और हम आ, किसी तरीके से हम अगर चेक कर लें कि आ, जैसे कि स्ट्रिंग एस के लिए कि कौन सा कैरेक्टर कितनी बार आया, तो आ, जैसे कि स्ट्रिंग एस में ए तीन बार आया है और इस स्ट्रिंग में भी ए तीन बार आया, तो दैट मीन्स कि अगर किसी तरीके से मैं कुछ ऐसा कर लूं कि मान लीजिए मैं स्ट्रिंग एस के ऊपर ट्रेवर्स कर रहा हूं और फिर मैंने ए की अकरेंस निकाल ली, that means a letter मेरा कितनी बार आया, तीन बार आया, और फिर मैंने टी में भी ए की अकरेंस तीन बार निकाल ली, सो थ्री माइनस थ्री जीरो। तो कुछ ऐसा हो कि आ, मैं हर कैरेक्टर के लिए उसकी अकरेंस एस, जब मैं एस स्ट्रिंग के ऊपर ट्रेवर्स कर रहा हूं तो मैं ऐड करता जाऊं, और जब मैं टी स्ट्रिंग के ऊपर ट्रेवर्स कर रहा हूं तो उस कैरेक्टर के लिए उसकी अकरेंस माइनस करता जाऊं, और लास्ट में मेरे पास जीरो बचना चाहिए। रीजन बीइंग कि अगर दोनों में सेम कैरेक्टर्स हैं तो इसका मतलब ये है कि दोनों स्ट्रिंग anagram है, और दैट मीन्स कि अगर मेरे अगर मेरी दोनों स्ट्रिंग्स में अगर किसी भी कैरेक्टर के लिए उसकी अकरेंस जीरो से ज्यादा बचती है तो वो मेरे लिए anagram नहीं है।
शुरू करते हैं। सो uh, सबसे पहला चेक तो यही है कि दोनों स्ट्रिंग की लेंथ अगर बराबर नहीं है तो वो दोनों स्ट्रिंग कभी भी आपकी जो है anagram नहीं हो सकती। तो मैंने इसका फ़र्स्ट चेक तो यहीं पे लगा दिया। If length of S is not equal to length of T sorry length of T then return false. So यहीं से false रिटर्न करके निकल जाए, हमें आगे जाना ही नहीं है। दूसरा, उसके बाद मैंने जैसे कि अभी बताया कि हम कुछ किसी तरीके से इनकी अकरेंस को इनकी अकरेंस का ट्रैक रखेंगे। तो उसके लिए मैं ले रहा हूँ डिक्शनरी का ऑब्जेक्ट और जावा में बोल रहे तो हैश मैप का ऑब्जेक्ट। तो हम इसमें क्या करेंगे कि इस डिक्शनरी में की होगी मेरे कैरेक्टर और वैल्यू होगी उसकी अकरेंस। तो जब मैं एस के ऊपर ट्रेवर्स करूँगा तो उसमें उस अकरेंस में प्लस वन कर दूँगा और टी स्ट्रिंग के ऊपर ट्रेवर्स करूँगा तो उस अकरेंस में से माइनस कर दूँगा। तो लास्ट में मेरी डिक्शनरी में क्या बचना चाहिए, अगर दोनों स्ट्रिंग anagram है तो तो हर कैरेक्टर के लिए ज़ीरो बचना चाहिए, क्योंकि एक स्ट्रिंग पे ट्रेवर्स करते वक्त ऐड किया है, दूसरे स्ट्रिंग पे ट्रेवर्स करते वक्त माइनस किया है, और अगर दोनों में सेम कैरेक्टर है तो ज़ीरो बचना चाहिए। तो बस यही करना है। तो एक मैं लूप चलाता हूँ, वाइल लूप चलाते हैं, while I is less than, दोनों की अगर लेंथ uh, सेम है तो मैं किसी के ऊपर भी ट्रेवर्स कर सकता हूँ। आई uh, मीन किसी की दोनों की लेंथ ही सेम है तो मैं किसी की लेंथ के लिए भी ट्रेवर्स कर सकता हूँ। एंड उसके बाद फिर मुझे क्या करना है, मुझे अपनी वर्ड डिक्शनरी के अंदर दिस इस डिक्शनरी के अंदर हर एलिमेंट को ऐसे अपडेट करना है, word dictionary dot get get किसको करना है, स्ट्रिंग एस आई को ही गेट करना है, uh, और जीरो प्लस वन। अब ये इसका मतलब ये है कि this is equal to get get और डिफॉल्ट ऑफ जावा। तो जावा में जो हमारा गेट और डिफॉल्ट वाला मेथड होता है उसमें बेसिकली क्या होता है कि अगर इस की के लिए कोई आ, उसकी वैल्यू नहीं है तो जीरो रिटर्न करेगा, ठीक है। तो इसमें मैंने क्या किया है कि मैं मुझे एस आई कैरेक्टर के लिए अगर ये पहली बार आ रहा है तो ये जीरो रिटर्न करेगा और उसमें वन ऐड कर देगा, और उसकी वर्ड डिक्शनरी में क्या जाएगा, एस आई कैरेक्टर की और उसकी अकरेंस हो जाएगी वन। और सेम चीज अगर मैं आ, दूसरी स्ट्रिंग के लिए करूँगा, अब क्योंकि दोनों स्ट्रिंग की लेंथ सेम है तो मुझे बस क्या करना है, मैं यहाँ पे माइनस वन कर दूँगा। तो दैट मीन्स कि सेम वर्ड डिक्शनरी में आ, अगर कैरेक्टर सेम है, मैं एक बार प्लस कर रहा हूँ, एक बार माइनस कर रहा हूँ, और एंड में मेरा जो है आ, अगर दोनों में सेम ही कैरेक्टर होंगे तो हर उसके लिए आपका क्या बचेगा, ज़ीरो बच जाएगा। अब बस मुझे वही चेक करना है। अब इसके बाद मेरी डिक्शनरी में for item in word dictionary, sorry word dictionary dot keys, ये मेरे को इसकी कीज रिटर्न करेगा, दैट मीन्स कि हर कैरेक्टर। और अब मैं क्या चेक करूँगा, if my word dictionary dot get और आइटम, अगर इसकी value is, if value of this is not, not equal to zero, अगर ये जीरो नहीं हुई है तो यहीं से रिटर्न कर दे false, अदरवाइज ये पूरा लूप चल जाएगा। जैसे इस लूप से बाहर आएँगे तो दैट मीन्स कि अगर इससे पहले कभी भी अगर मेरा एग्जीक्यूशन कंप्लीट, मतलब इस प्रोग्राम से, इस मेथड से बाहर नहीं निकला है और लास्ट में आएगा रिटर्न ट्रू कर दे, दैट मीन्स कि वो है। अब मैं आपको रन करके दिखाता हूँ। पे था। सो आइडिया सिंपल है कि स्ट्रिंग्स के ऊपर ट्रेवर्स करते जाना है, एक स्ट्रिंग के लिए उस कैरेक्टर की अकरेंस प्लस कर दो, दूसरी स्ट्रिंग पे के लिए सेम कैरेक्टर की अकरेंस माइनस कर दो। अगर सेम नम सेम कैरेक्टर होंगे तो हर कैरेक्टर के लिए जीरो अकरेंस रहेगी। सो, आप देख सकते हैं कि आ, इस इनपुट के लिए हमारा आंसर आया ट्रू और एक्सपेक्टेड आंसर भी ट्रू था। एंड अब मैं इसको सबमिट कर देता हूँ, बाकी के टेस्ट केस चलेंगे and it will tell us कि हमारा सबमिशन एक्सेप्ट हुआ कि नहीं, एक्सेप्ट हो गया है। और अब now I can show you कि thirty six of thirty six test cases pass, seventy one M S second में चल गया है ये, और इसने 14.6 एम बी की मेमोरी का यूज किया है। And we are here. So Python 3 में रफली हमने uh, 45% सबमिशंस को बीट किया है। और ये मेमोरी का डिस्ट्रीब्यूशन है। सो बेसिकली हमने ट्वेंटी सेवन परसेंट ऑफ उनको बीट किया। So that's all for today's video. See you guys in next video. Thank you.